तो ये सारा सिंगुलर प्लूरल रूल हम लोग अगले क्लास में देखेंगे बाबू, क्योंकि आज सिंगुलर प्लूरल हम लोग नहीं देख रहे हैं। आज सिर्फ मैंने वादा किया था कि नाउन में हम बताएंगे कि कॉमन नाउन और कलेक्टिव नाउन का कंसेप्ट क्लियर कराएंगे, उसके बाद वर्ड बनाने का ट्रिक बताएंगे, राइट। और मैं आप लोगों से प्रॉमिस कर रहा हूं कि एक मिनट में एक हजार वर्ड आप लोग बना सकते हैं, दो मिनट में दो हजार, तीन मिनट में तीन हजार, चार मिनट में चार हजार, पांच मिनट में पांच हजार। ऐसा मैं ट्रिक बताने जा रहा हूं। समझिए कि वो ट्रिक नहीं है बेटा, बल्कि वर्ड बनाने का मशीन है। क्या है? वर्ड बनाने का मशीन है। और वर्ड बनाने का मशीन बैक क्लासेज में, यानी कि पहले क्लासेज में हम सात रूल बता चुके हैं, सेवन रूल्स बता चुके हैं। अगर आपका कोई भी क्लास मिस कर गया हो तो आज का क्लास कीजिएगा तो हो सकता है कि पीछे वाला क्लास उसी से कनेक्टेड होगा, समझ में नहीं आएगा, और होगा नहीं, रहता है। इसलिए पीछे वाला यानी कि बैक क्लासेस पूरा कर लीजिए, है ना, ताकि ये क्लास समझ में आवेगा।
Yes sir.
चले हम लोग वर्ड बनाना है, चलिए तो वर्ड हम लोग बनाएंगे बेटा, लेकिन रूल नंबर कौन होगा?
Eight.
Very good. जब ये रूल नंबर एट है तो seven, six, five, four, three, two, one तो खोजना पड़ेगा ना, इसलिए मैं बोल रहा था कि बैक क्लासेस भी कीजिए, है ना।
Yes sir.
चलिए अब थोड़ा सा ध्यान देना है बेटा, अब बहुत इजी चीज है। क्या है? बहुत इजी चीज है। क्या करना है बेटा कि वर्ब का तीसरा फॉर्म और नाउन। देखिए कितना जो है आसान है वर्ड banana। वर्ड banana कितना आसान है। संस्कार, डोंट राइट, लिखना मना है क्लास में। ओके, चलिए कंसेप्ट क्लियर कर लीजिए, सब चीज ठीक हो जाएगा। चलिए बेटा, तो यहां पर we three, we three मतलब वर्ब का तीसरा फॉर्म। आ कौन सा वर्ब का? एक्शन वर्ब का। अब ये एक्शन वर्ब क्या है तो याद रखना है, जिस हिंदी वर्ड के अंत में ना आ जाए समझ लीजिएगा कि वो एक्शन वर्ब है। जैसे आना, जाना, खाना पीना, उठना बैठना, रोना धोना, गाना बजाना, पिटना चिल्लाना, रोना, ये सब क्या है?
Action.
सब एक्शन वर्ब है। फिर एक बार बोलूं क्या?
Yes sir.
आना जाना, खाना पीना, उठना बैठना, रोना धोना, गाना बजाना, ये सब क्या है?
Action.
एक्शन वर्ब है। तो इसी एक्शन वर्ब का तीसरा फॉर्म, और उसके बाद क्या चीज? नाउन।
समझ में आ गई? एक नया वर्ड बन जाएगा। अब आप खुद से सोच लीजिए कि एक्शन वर्ब की संख्या कितना है, जिसकी मैं चर्चा कर रहा था कि आना जाना, खाना पीना, उठना बैठना, रोना धोना, गाना बजाना, मारना पीटना, चिल्लाना, समझ में आ रही है, दौड़ना धूपना, ये तो हजारों लाखों की संख्या में है कि नहीं?
Yes sir.
तो उसके बाद क्या करना है, उसका थ्री रूप थर्ड फॉर्म लिख देना है और नाउन लिख देना है, एक नया वर्ड तैयार हो जाएगा। जैसे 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 ध्यान देना बेटा, देखो बेटा इनवाइट, इनवाइट क्या है, ध्यान दीजिएगा, इनवाइट क्या है बेटा, वर्ब है। आज डी लग गया तो वर्ब का तीसरा फॉर्म हो गया, यानी कि इनवाइटेड, समझ में आ रही है? और इसके बाद क्या करना है, नाउन लिखना है, तो यहां पर लिख देंगे बेटा कि इनवाइटेड गेस्ट। गेस्ट मतलब, गेस्ट मतलब क्या होता है? हाँ, अतिथि, अतिथि देवो भव, है ना, यानी कि मेहमान, है ना।
Yes sir.
भोजपुरी में क्या कहते हैं, हित ना कहते हैं कि हित लो आइल बटे, है ना बेटा, क्या कहते हैं माही, हित लो आइल बटे। और हिंदी में
मेहमान।
अतिथि, उर्दू में कहते हैं मेहमान और अंग्रेजी में कहते हैं गेस्ट। समझ में आ रही है?
Yes sir.
भाषा का अंतर है बेटा, किसका अंतर है? भाषा का अंतर है। चलो कोई दिक्कत नहीं। इनवाइटेड गेस्ट मतलब आमंत्रित किए गए मेहमान, यानी कि बुलाए गए मेहमान, जिसको आपने कार्ड दिया है, मैसेज किया है, व्हाट्सएप किया है, फोन करके उनको बुलाया है अपने यहाँ पार्टी में, फंक्शन में, चाहे बर्थडे पार्टी हो, रिंग सेरेमनी हो, मैरिज सेरेमनी हो, या घर भोज हो, किसी तरह का कोई आपके यहाँ फंक्शन हो, जब किसी को आप आमंत्रित करते हैं, वो आपके यहाँ आता है, उसी को कहते हैं इनवाइटेड गेस्ट। समझ में आ रही है?
Yes sir.
एक और ही भोजपुरी में कहावत है, सुना दें कि बिना बुलौले मत जई है गौरा, आदर होई है ना तोहार।
Yes sir.
सुना लो, बिना बुलौले मत जई है गौरा, आदर होई है ना तोहार। मतलब बिन बुलाए मेहमान की इज्जत नहीं होती है। तो बिन बुलाए मेहमान का अंग्रेजी क्या होगा? वेरी गुड, इसमें हम लगा देंगे अन, ये निगेटिव हो जाएगा, है ना। तो हो जाएगा, देखिए इनवाइटेड के पहले अन लग जाएगा, तो अन Uninvited guest. देखो स्पेलिंग सब सेम है, इसमें अंतर क्या हुआ बेटा, सिर्फ यू एन लग गया है जो निगेटिव सेंस देता है। इसमें भी देखिए I N, तो I N V I V I T E D, तो टी ई डी है ना, हाँ गेस्ट तो वही है।
Yes sir.
तो अनइनवाइटेड गेस्ट यानी कि बिन बुलाए मेहमान। इसका हिंदी क्या मैंने बताया, और ऊपर वाले का,
आमंत्रित किए गए में।
हाँ ऐसा ही लिखा है ना बेटा, आमंत्रित
यस सर। किए गए।
किए गए
किए
गए।
गए अतिथि या
मेहमान या अतिथि।
मेहमान, ठीक है। आ, इसका मतलब क्या हुआ,
बिन बुलाए मेहमान।
हाँ बिन
बुलाए मेहमान।
बुलाए, बिन बुलाए मेहमान या बिन बुलाए अतिथि। इसीलिए मैं बोल रहा था कि बिना बुलौले मत जई है गौरा आदर होई है ना तुहार। इसमें हम लोग सेंटेंस भी बनाएंगे, हम तो समझा रहे हैं ना, समझा रहे हैं, कंसेप्ट क्लियर करा रहे हैं कि किसी भी वर्ब को तीसरे फॉर्म में चेंज कर दीजिए और उसके बाद नाउन लगा दीजिए, एक नया वर्ड बन जाएगा, राइट।
Yes sir.
जैसे अगला वर्ड देखिए, जैसे कहा जाए बेटा कि इंजर्ड पीपल, हाँ ध्यान दीजिएगा, इंजर्ड मतलब होता है घायल, चोट लग जाना। जैसे एक्सीडेंट होता है Motorcycle से, बाइक से, कार से या ट्रेन से या प्लेन क्रैश करता है तो लोग को चोट लगता है ना, तो उसी को अंग्रेजी में इंजर्ड बोलते हैं।
Yes sir.
तो we three हो गया इंजर्ड, आ यहां हो गया पीपल माने लोग। इसका मतलब क्या हुआ, हाँ क्या हुआ बेटा,
घायल लोग।
घायल।
घायल लोग। जैसे कहेंगे ना कि बस और ट्रेन में जो है एक्सीडेंट हुआ, कुछ लोग मर गए, कुछ लोग घायल हुए और घायल लोगों को हॉस्पिटल भेजा गया, घायल लोगों को अच्छी ट्रीटमेंट के लिए पटना रेफर कर दिया गया, दिल्ली एम्स में रेफर कर दिया गया। तो वहीं पर कहेंगे कि injured people are referred to Patna for the better treatment, refer to the Delhi AIIMS for the better treatment.
सेंटेंस सब पर बनाएँगे बेटा, घबराना बिल्कुल नहीं है। चलो बेटा, अब जैसे आप लोग क्लास करते हैं ना,
Yes sir.
क्लास करते हैं आप लोग, अगर आपका मैथ का टीचर या फिजिक्स का टीचर या, या बायो का टीचर, केमिस्ट्री का टीचर अगर क्लास में आके कहे कि कौन-कौन चैप्टर की पढ़ाई हो गई है, या हो सकता है कि वो ऐसा चैप्टर पढ़ाना शुरू कर दे जो चैप्टर पहले ही पढ़ाया जा चुका है, समझ में आ रही है?
Yes sir. Yes
तो क्या कहेंगे? टीच माने पढ़ाना, टीच माने पढ़ाना वर्ब हो गया, और टीच का तीसरा रूप टॉट। आ यहां लिख दो बेटा चैप्टर, तो टॉट चैप्टर मतलब पढ़ाया हुआ चैप्टर, पढ़ाया हुआ पाठ। जैसे कहेंगे sir this is taught chapter,
ये पढ़ाया हुआ था।
हाँ tense is the taught chapter sir, आगे बढ़िए अगला चैप्टर पढ़ाइए। वॉइस इज टॉट चैप्टर, समझ आ रही है?
Yes sir.
Very good. अब एक बात बताओ बेटा, स्नेच माने क्या होता है? स्नेच, स्नेच माने होता है छीनना, छिनतई करना। नहीं, चोर जिलो है जो छिनतैया करता है, ऐसे गन भिरा देगा हाँ कहेगा चल पैसा निकाल, बैग छोड़, ड्रेस निकाल सब, एटीएम दे, मोबाइल दे, हाँ कार दे, मेरा कार भी सब छीन लिया था, मेरी भी कार छीनाई थी, इसलिए मैं आपको इतना डिटेल में बता पा रहा हूँ, है ना।
Yes sir.
गन पॉइंट को हमको ले लिया था, कार का चाबी ले लिया, हाँ हमको छोड़ छाड़ कर जो है हाँ लेकर भाग गया, है ना।
Yes sir. कार लेके
तो स्नेच माने होता है छीनना, छिनताई करना, समझ में आ रही है?
Yes sir.
अब इसी में जो है क्या कर दो बेटा, ईडी कर दो, स्नेच्ड, और यहां पर बाइक कर दो, ठीक है बेटा। स्नेच्ड बाइक मतलब
बाइक चोरी हो गई।
छीनी हुई बाइक, आ यहीं पर कार कर दो मतलब छीनी हुई कार। अब बैग आप स्कूल लेकर जा रहे हो, स्कूल लेकर बैग जा रहे हो, आ कोई कहे कहे तो छीना हुआ बैग है, तो क्या कहेंगे? स्नेच्ड बैग। समझ में आ रही है माही?
Yes sir.
स्नेच्ड बैग मतलब छीना हुआ बैग, ठीक है। अब बैग के जगह पर और भी कुछ रख सकते हैं, जैसे बाइक हो गया, कार हो गया, तो जो चीज हम मोबाइल, हम मान लीजिए ऐसे मोबाइल लेकर, मोबाइल आप यूज कर रहे हो, अरे ये तो छीना हुआ मोबाइल है, तो क्या कहेंगे? ये तो मेरा ही है, छीना हुआ है, राइट। कभी तुम छीन लिया था, चोरी कर लिया है गन पॉइंट पर लेकर, चाहे मारपीट कर, तो क्या कहेंगे? स्नेच्ड मोबाइल। समझ में आ रही है? चलो अब देखो बेटा, जैसे होता है ब्रेक, ब्रेक माने तोड़ना, क्या होता है? तोड़ना। हाँ, तो ब्रेक माने तोड़ना वर्ब हो गया। अब इसका थ्री यूज करना है तो ब्रेक का थर्ड फॉर्म क्या होगा? ब्रोकन। क्या होगा बेटा? क्या होगा जल्दी बताओ। हाँ वेरी गुड, ब्रोकन। आई इसमें जोड़ दो चेयर, ब्रोकन चेयर मतलब टूटी हुई कुर्सी। देखो यहां पर टूटी हुई कुर्सी एक पड़ी हुई है, तो कहेंगे ना this is broken chair, that is broken chair. समझ आ रही है? I have two broken chairs, मेरे पास दो गो टूटी हुई कुर्सी है। I have five broken chairs, मेरे पास पांच जो है टूटी हुई कुर्सियां है। माही समझ में आ रहा है आपको? समझ में आ रहा है हमारे यहां? चलो अब देखो बेटा, अब चेयर के जगह पर अगर हम हार्ट कर दें, समझ में आ रही है? चेयर माने कुर्सी, और यहीं पर हम कर दें हार्ट, समझ में आ रही है? यानी कि ब्रोकन हार्ट मतलब टूटा हुआ दिल। अब टूटा हुआ दिल किसको मैं कह रहा हूं? मान लीजिए कि आप किसी से बहुत ज्यादा प्रेम करते हैं, जैसे मां आपसे प्रेम करती है ना माही, मम्मी आपकी करती है ना, दादी आपकी करती है ना, दादाजी करते हैं ना, हम लोग अपने माता पिता से करते हैं, दोस्तों से करते हैं, और अचानक कुछ आप ऐसा बोल दीजिए कि उसका दिल टूट जाए।
Yes sir.
समझ में आ रही है?
Yes sir.
क्या हो जाए? उसका दिल ही टूट जाए, चाहे वो मां हो, बहन हो, भाई हो, दोस्त हो, प्रेमी हो, प्रेमिका हो, कोई भी हो सकता है। तो क्या कहेंगे? ब्रोकन हार्ट, ठीक है ना? समझ में आ रही है? तो ब्रोकन हार्ट मतलब टूटा हुआ दिल। तो टूटा हुआ दिल माने किस सेंस में कह रहे हैं? अति प्रिय व्यक्ति जिससे आप बेहद मोहब्बत करते हैं और कुछ वो ऐसा बोल दिया कि उससे बात करने का मन ना करे, आपका दिल टूट गया, तो कहेंगे ब्रोकन हार्ट। अब समझ में आ रही है?
Yes sir.
हम रास्ता बता दिए, जहां मन कर वहां जाते रहिएगा। ओके चलिए अब और आगे हम बढ़े बेटा, बढ़े आगे,
Yes sir.
यहां तक कोई दिक्कत नहीं है। यानी कि वर्ब का तीसरा रूप लगाओ, नाउन लगाओ, एक नया वर्ड बनाओ। हम समझा रहे हैं तब ना ज्यादा टाइम लग रहा है ना, तो एक से दो मिनट काफी है ये रूल जानने के लिए, है ना। वर्ब का तीसरा फॉर्म और नाउन, एक नया वर्ड बना लो। कितना देर लगा, बनाते जाओ।
ठीक है, समझ में आ रही है?
Yes sir.
तो अब जो है इसका यूज करना जान लीजिए लो, बाकी तो ये रूल बनते रहेगा, ठीक है ना। अच्छा एक बताओ, प्लेस माने क्या होता है?
जगह।
कौन बताएगा प्लेस माने क्या होता है?
जगह। लगाना।
प्लेस माने होता है जगह, और इसी प्लेस का मतलब होता है बेटा लगाना। क्या होता है? लगाना। क्या लगाना? जैसे कुर्सी लगा दो, कहते हैं ना कि कुर्सी लगा दो, टेबल लगा दो, नहीं, उसका अलग होगा।
पौधा लगा दो।
जब कुर्सी लगाने की बात आए, टेबल लगाने की बात आए, स्टूल लगाने की बात आए, हाँ चेयर लगाने की बात आए, तो वहां पर अंग्रेजी लिखेंगे प्लेस, ठीक है ना।
चेयर लगाने की बात है।
अब जैसे मान लीजिए कि अगर सेंटेंस ऐसे, अ, अगर आपने बोल दिया ऐसे कि प्लीज don't place, मतलब कृपया मत लगाओ, और क्या चीज, द ब्रोकन चेयर्स, मतलब टूटी हुई कुर्सी मत लगाओ, यहां खुद थोड़ी कह रहा है, ठीक है ना। Please don't place the broken chairs, माने टूटी हुई कुर्सी मत लगाओ, ना तो कोई बैठेगा गिर जाएगा, है ना। उसी तरह से थोड़ा सा यहां पे ध्यान दे दो बेटा, इस पर भी सेंटेंस इनवाइटेड गेस्ट, जैसे I am invited guest in the party, you are invited guest in the party, but your father is not invited guest in the party. कहेंगे there are so many people in the party, they are uninvited guest. बहुत सारे लोग पार्टी में है जो अनइनवाइटेड गेस्ट है, माने बिन बुलाए मेहमान है। समझ में आ रही है?
Yes sir.
हाँ?
Yes sir.
कहेंगे mister Modi is uninvited guest in the party. Modi क्या है? पार्टी में अनइनवाइटेड गेस्ट है, माने बिन बुलाए मेहमान है। कहेंगे no sir, Lalu is uninvited guest in the party. कहेंगे no sir, O Nitish is uninvited guest in the party.
Nitish Kumar.
अरे no sir, Rahul Gandhi is uninvited guest in the party. और no sir, Sonia Gandhi is uninvited guest in the party. अरे no sir, Yogi is uninvited guest in the party. अरे no sir,
Chirag Paswan.
Chirag Paswan is uninvited guest in the party. और no sir,
Rajnath Singh is.
You are uninvited guest in the party, they are invited guest in the party. जितना लोगों को मैंने नाम लिया, they are, they are invited guest in the party, but you are uninvited guest in the party. ऐसे बोलते हैं, ऐसे यूज करेंगे इस वर्ड का। ओके, उसके बाद क्या कर रहा है? इंजर्ड पीपल, अभी तो बोल रहे थे, ठीक है ना, कि in the, in the plane crash, है ना, या in the accident of train and bus, so, so many people are dead and so many people are injured, and injured people are referred to Patna PMCH for better treatment. क्या कि no sir, some injured people are referred to AIIMS Delhi for the better treatment. समझ में आ रही है? तो इस तरह से इसका यूज करेंगे बेटा, ठीक है ना। क्या sir this is taught chapter sir, please next chapter start. समझ में आ रही है?
Yes sir.
कोई दिक्कत?
No sir.
अब देखो कोई भी जो है, जैसे मान लीजिए कि डैमेज, पेंट, पेंट माने क्या होता है? पेंट माने पेंट करना, तो पेंटेड हाउस रंगा हुआ मकान, और डैमेज्ड हाउस
टूटा हुआ मकान।
टूटा हुआ मकान।
टूटा हुआ, हाँ ध्वस्त मकान, डैमेज्ड। समझ में आ रही है? और सेल माने बेचना,
बेचा हुआ।
हाँ वेरी गुड। तो सोल्ड क्या कर देंगे बेटा? जैसे अगर आपने कह दिया सेल का तीसरा रूप हो जाएगा सोल्ड, ऐसे में जोड़ दीजिए क्या चीज, कोई भी नाउन जोड़ दीजिए। सोल्ड कार, सोल्ड कार मतलब हाँ बेची हुई कार, सोल्ड कार बिकी हुई कार।
बेची हुई कार।
और सोल्ड हाउस बिका हुआ मकान।
बिका हुआ।
और सोल्ड ऑफिसर आ, बिका हुआ ऑफिसर।
बिका हुआ।
देखा ना नीट में कितना घपला हुआ है, सब अफसर बिक गया है। बताओ 720 में 720 आता है नंबर। अब बताओ जो मेहनत करने वाला लड़का है उसका क्या होगा? जो एलएलपी लड़का है, एलएलपी समझते हो? एलएलपी मतलब क्या होता है बेटा? लीक लोढ़ा पोड़ पत्थर। तो जो लीक लोढ़ा पोड़ पत्थर है, पैसे के बल पर बाप अरबपति है, करोड़पति है, तो पैसा देकर जो है पेपर लीक कर दिया। अब जो मेहनती लड़का है वो कहाँ जाएगा? समझ में आ रही है? तो वैसे क्या कहेंगे? सोल्ड ऑफिसर्स, माने बिका हुआ ऑफिसर्स। समझ में आ रही है? सोल्ड कार हुआ, सोल्ड बाइक हुआ, सोल्ड मकान हुआ, सोल्ड, सोल्ड लैंड, लैंड माने जमीन, तो सोल्ड लैंड मतलब बिका हुआ जमीन। समझ में आ रही है? आई इंसल्ट माने क्या होता है? बेइज्जती करना। इंसल्ट माने बेइज्जती करना, तो इसका इंसल्टेड कर दीजिए, आज कोई नाउन जोड़ दीजिए। हाँ, इंसल्टेड पीपल माने बेइज्जत हुए लोग। ठीक है, समझ में आ रही है?
कोई दिक्कत? इसलिए कहते हैं कि डेड बॉडी माने मरा हुआ इंसान। डेड बॉडी माने मरा हुआ इंसान। समझ में आ रही है? कोई दिक्कत?
No sir.
सबका कंसेप्ट क्लियर हो गया?
Yes sir.
आगे बढ़े हम। कोई ऐसा वर्ड आप लोग को दिखाई दे रहा है, दिमाग काम कर रहा है? क्योंकि हम भी आप लोग का प्रेजेंस ऑफ माइंड देखना चाहते हैं और आप लोगों से भी रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि अगर आपका भी दिमाग अब काम कर रहा है कि वर्ब का तीसरा फॉर्म और नाउन लगाकर वर्ड बना सकते हैं तो कमेंट बॉक्स में भेजिए और नोटबुक लीजिए और अधिक से अधिक जो है वर्ड बनाइए इस तरह से, है ना बेटा?
Yes sir.
नोटबुक पर वी थ्री और नाउन लिखकर और नीचे वर्ड बनाइए।
The first step towards achieving your dreams is having the right coach. Get the best education with English Plus by Sanjeev Siwani and make your spoken English dreams come true. Download the app now.